हेलो एब्रिवान वेल्कम तू सेतार असोई आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ बहुत इस्वादिश टोड़ चटपटी चनी डाल और लौकी की सबजी यह सबजी टेश्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी होती है अगर आप सबको मेरा यह वीडियो पसंद है तो प्ल कोड़ आप से अधा किलो लौकी लिया है इसे हम चौकॉर इस तरह से काटेंगे हम ने दो मीडियुम साइज प्याज दिये हैं जिसे हम इस प्रकार लंबे में काट लेंगे आधा कप चनी डाल को हमने दो घंटे के लिए भीगो कर रख दिया था चलते हैं नेक्स्ट पॉस हमने फुरन में हरी मिर्च, काली मिर्च, जिजपत्ता, गड़ी पत्ता और जीरा लिया है फुरन डालने के बाद हम कटर हुआ प्याज डालेंगे अब हम प्याज को तेल में भून लेंगे प्याज को हम दू से तीन मिनट के लिए भूनेंगे इसे हम लाइटली गोल्डन ब्राउन होने देंगे प्याज भून गया है अब इसमें हम चना डाल डालेंगे आदा छोटे चमाज हल्दी पाउडर डालेंगे दो छोटे चमाज धनिया पाउडर डालेंगे एक छोटे चमाज लाल मिर्च पाउडर डालेंगे स्वाद अरुसार नमक डालेंगे दो चोटा चमच लासन अद्रका पेश डालेंगे अब इन मसालों को एक से दो मिनिट के लिए तेल में भून लेंगे मसालों को लोटू मेडियूम फ्रेम पे भूनेंगे दो मिनिट हो गया है इसमें अब एक कप पानी डालेंगे पानी डाल कर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे कटा हुआ लोकी डालेंगे लोकी डाल कर इसे भी हम मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए मसाले और लोकी अच्छे से बून गया है इसमें हम कटा हुआ टमाटर डालेंगे अब इस सबजी का हम दो सिटी लगा देंगे हमने दो सिटी लगा दिया है देखिए कितना अच्छा सबजी दिख रहा है अब इसमें हम एक चुटा चमाच कसूरी मेठी डालेंगे आदा चुटा चमाच गर्या मसाला पावडर डालेंगे कटा हुआ धनिया पत्ती डालेंगे अब इस सबजी और मसालो को अच्छे से मिला लेंगे लोकी अर्चने डाल की इस्पेसल सबजी तेयार है आप भी बनाएए यह बहुत ही टेश्टी लगता इसे आप रोटी चावल पूरी से भी खा सकते हैं इसका स्वाथ बहुत ही अच्छा आता है अगर आप सबको मेरा यह वीडियो पसंद है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक सेर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें प्लीज फ्रेंड मुझे कमेंट करना ना भूले कि आप सबको मेरी यह रेस्पी कैसी लगी ठाइंक यू फ्रेंड थैंक्स पूर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में